नमस्कार शिक्षार्थियों, नैदानिक एवं उपचारात्मक पोषण की व्याख्यान श्रृंखला में एक बार आपका पुनः स्वागत है। जीवन की विभिन्न अवस्थाओं में आहार एवं पोषण में चर्चा के बाद अब हम उपचारात्मक आहार के बारे में बात करेंगे। उपचारात्मक आहार वो होता है जो हम किसी विशिष्ट रोग की स्थिति में रोगी को देते हैं, जिससे कि उसके लक्षणों में सुधार हो सके और उसको उस विशिष्ट रोग की स्थिति में आराम हो सके। तो अब हम उपचारात्मक आहार के बारे में जानेंगे कि उपचारात्मक आहार क्या होते हैं, किस प्रकार के उपचारात्मक आहार होते हैं और इनको देने का महत्व क्या है आदि। उपचारात्मक आहार को परिभाषित करें तो यह एक सामान्य या नियमित आहार के रूपांतरण ही होते हैं। यह विशिष्ट रोग की स्थिति के लिए होते हैं, इसलिए इनको साम, इस, इसलिए इनमें सामान्य आहार को ही किसी विशेष रोग की स्थिति के अनुसार संशोधित किया जाता है और ये संशोधन रोगियों की पोषण स्थिति, रोग की गंभीरता, रोगियों की आहार का उपभोग करने की स्थिति और उनके शरीर में होने वाले चयापचयी परिवर्तन के अनुसार भी होते हैं। कुछ स्थितियों में केवल कुछ पोषक तत्वों में परिवर्तन किया जाता है, जैसे उक्त उच्च रक्तचाप के रोगी के लिए सिर्फ सोडियम की मात्रा में हम कमी करते हैं। <clears throat> वहीं कुछ मामलों में आहार की सघनता में या आहार की ऊर्जा की मात्रा में वृद्धि या कमी की आवश्यकता होती है, जैसे मोटापे की स्थिति में। इस प्रकार सामान्य या नियमित आहार को संशोधित करने के प्रयोजन और उद्देश्य विविध होते हैं। एक परिभाषा अगर हम उपचारात्मक आहार की देखें तो हम इस तरह उसको परिभाषित कर सकते हैं कि एक मूल पौष्टिक आहार का मात्रात्मक गुणात्मक रूप से संशोधित संस्करण जो रोगी की बदलती पोषण आवश्यकताओं तथा रोग की स्थितियों के अनुरूप रूपांतरित किया गया है, उसको हम उपचारात्मक आहार कहते हैं। नियमित आहार में संशोधन के क्या उद्देश्य होते हैं? किसी भी उपचारात्मक आहार को जैसे हमने बताया कि नियमित आहार में ही संशोधन किए जाते हैं, तो यह संशोधन पोषण की स्थिति को बनाए रखने के लिए हो सकते हैं। शरीर की प्रणाली में और उसके प्रभावित अंग हैं, जैसे मान लीजिए अगर पेशेंट को गैस्ट्राइटिस है तो उस स्थिति में उसको नरम या तरल आहार देते हैं। इस स्थिति में उसको सहायता प्रदान करने के लिए, विशेष स्थिति में विशेष आहार प्रदान करने के लिए, जैसे फैट मैल एब्जॉर्प्शन की दशा में, यानी वसा को अवशोषण की दशा में पाचन, अवशोषण, चयापचय और उत्सर्जन को सुविधाजनक बनाने के लिए कम वसा वाला आहार देना। आहार की स्थिति के अनुसार आहार को संशोधित करने के लिए, जैसे अगर ग्रासन नली में कैंसर है तो उस तरह के रोगियों के लिए नली द्वारा पोषण देना। दांतों की समस्या के लिए यानी यांत्रिक कठिनाइयाँ जो मैकेनिकल प्रॉब्लम्स होती हैं चबाने में अगर व्यक्ति को दिक्कत है तो उस तरह के रोगियों को ऐसा भोजन देना जिनको निगलने में और चबाने में आसानी हो, जैसे बहुत सॉफ्ट या मैश्ड खाना उनको देना। या शरीर के वज़न को घटाने या बढ़ाने के लिए उच्च कैलोरी या कम कैलोरी आहार देना, जैसे मोटापे के व्यक्ति को हम कम कैलोरी आहार देते हैं और जब व्यक्ति बहुत दुबला पतला होता है और हम चाहते हैं कि उसके शरीर का वज़न बढ़े तो हम उसको उच्च कैलोरी आहार प्रदान करते हैं। एक साधारण आहारीय संशोधन बीमारी और लक्षणों की प्रगति पर निगरानी रखता है, जो अन्यथा हानिकारक भी हो सकता है। <clears throat> जैसे मधुमेह के स्थिति में दिन भर में समान रूप से कार्बोहाइड्रेट का वितरण करके लक्षणों को कम किया जा सकता है। किसी भी एक आहार में अगर मधुमेह के रोगी को हम अधिक मात्रा में कार्बोहाइड्रेट देंगे तो उसके रक्त में शर्करा का स्तर एकदम से बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, जो उसके लिए हानिकारक हो सकता है। तो उतनी ही मात्रा के कार्बोहाइड्रेट को अगर हम छोटे छोटे मात्रा में डिवाइड कर दें तो वह मधुमेह के रोगी के लिए लाभदायी हो सकता है। और इसी तरह कुछ अनुवांशिक विकारों में आहार में परिवर्तन करके लक्षणों में राहत मिल सकती है, रोग प्रक्रिया में देरी हो सकती है। इसका एग्जाम्पल है जैसे जो अनुवांशिक विकार होते हैं, जैसे मान लीजिए किसी को लैक्टोज इंटॉलरेंस है। लैक्टोज इंटॉलरेंस वो होता है जिसमें दूध में पाई जाने वाली जो शर्करा होती है लैक्टोज, उसके लिए एलर्जी होती है पेशेंट को। तो उस केस में हम दूध को हटाकर उसके आहार में से दूध या दूध से बने खाद्य पदार्थों को हटाकर उसके लक्षणों में उसको आराम दे सकते हैं और उसके जीवन की गुणवत्ता में सुधार कर सकते हैं। <clears throat> आहार एवं पोषण चिकित्सा का प्राथमिक सिद्धांत रोगियों की सामान्य पोषण आवश्यकता पर ही आधारित होता है। तो कोई भी उपचारात्मक आहार किसी भी विशिष्ट स्वास्थ्य स्थिति में व्यक्ति की जो सामान्य पोषण आवश्यकताएँ होती हैं उसी का संशोधन होता है। जो वह रोज़मर्रा की ज़िंदगी में खाता है या उसकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो उसकी पोषण संबंधी आवश्यकताएँ होती हैं उसी में संशोधित करके हम उसको उपचारात्मक आहार का रूप देते हैं। अनुशंसित आहारीय भत्ते जो रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंसेज होते हैं, जो जिसके बारे में आप पहले पढ़ चुके हैं, उनका उपयोग अक्सर उपचारात्मक आहार की पर्याप्तता के मूल्यांकन के लिए एक आधार के रूप में किया जाता है। हमेशा उपचारात्मक आहार में ये ध्यान देना चाहिए कि वह व्यक्ति की जो पोषण आवश्यकताएँ हैं, जो उसके अनुशंसित पोषण तत्वों की, पोषक तत्वों की आवश्यकताएँ हैं, वह भी पूरी करे। और किसी भी विशेष रोग की स्थिति के लिए आहार की योजना बनाते समय रोग की स्थिति को ध्यान में रखें, उसके उस स्थिति के लिए जो विशिष्ट पोषण आवश्यकता है उसको ध्यान में रखें, जीवन शैली, व्यक्ति की आय और उसका जो पोषण ज्ञान है उसके बारे में, उसके स्वाद की प्राथमिकताएँ, धार्मिक विश्वास विश्वास और अन्य जो सामाजिक सांस्कृतिक कारक हैं सभी को ध्यान में रखकर आहार नियोजन करना चाहिए। <clears throat> तो आहार नियोजन के आहारीय चिकित्सा के क्या सिद्धांत होते हैं? भोजन और पोषण के विशेषज्ञ जो आहार विशेषज्ञ होते हैं उनके द्वारा ही आहार नियोजन किया जाना चाहिए किसी भी उपचारात्मक आहार की योजना बनाने में, और ये आहार अनुशंसित आहारी भत्ते के अनुसार होना चाहिए या आहार रोगियों की शारीरिक और मनोवैज्ञानिक स्थिति के अनुरूप होना चाहिए।
आहार, आवास, आहारी स्वरूप, व्यवसाय और रोगी की आर्थिक स्थिति के अनुसार होना चाहिए। इस योजना की जो नियोजन करने में आहारीय विशेषज्ञ तो होने ही चाहिए, साथ ही अगर कोई व्यक्ति किसी विशिष्ट रोग से ग्रस्त है तो उसका इलाज कर रहे चिकित्सक की भी सलाह आवश्यक है। और आहार विशेषज्ञ को हमेशा ये पता होना चाहिए कि रोगी को किसी विशिष्ट खाद्य पदार्थ से एलर्जी तो नहीं है तो उस स्थिति को भी ध्यान में देखना चाहिए। और जो नियोजित आहार है वह व्यवहारिक होना चाहिए, अच्छे से पकाया हुआ होना चाहिए और आकर्षक होना चाहिए, आकर्षक होना चाहिए, जिससे कि वह न सिर्फ आहार संबंधी आवश्यकताएँ पूर्ण करे बल्कि रोगी के मानस को भी संतुष्ट करे। अब बात करेंगे सामान्य आहार का उपचारात्मक उद्देश्यों हेतु रूपांतरण किस प्रकार किया जा सकता है। तो जैसे हमने बताया कि सामान्य पोषण ही उपचारात्मक संशोधन की नींव है और सामान्य आहार को ही विभिन्न रोगियों रोगों के लिए परिवर्तित किया जाता है, जो रोग के लक्षणों, उसके उपापचयी और जैव रासायनिक परिवर्तनों, उसकी शारीरिक स्थिति, रोगी की आवश्यकता, उसके पोषक तत्वों की आवश्यकता और उसके उपचार के स्तर पर निर्भर करती है। आहार के अनुकूलन में पोषक तत्वों के संशोधन और बनावट के संशोधन दोनों शामिल हैं। सिर्फ पोषक तत्वों का ही हम संशोधन नहीं करते बल्कि उसकी बनावट में भी परिवर्तन कर सकते हैं। जैसे इसका एग्जाम्पल हमने आपको अभी दिया, जैसे कुछ यांत्रिक अगर कठिनाइयाँ हैं, दांतों में दिक्कत है, तो हम उसको उसी आहार को उसको मैश्ड फॉर्म में या नरम कुचले हुए फॉर्म में दे सकते हैं, जिससे कि उसको निगलने में आसानी हो। तो पोषक तत्वों के संशोधन में हम उसकी मिठास में बदलाव कर सकते हैं, जैसे कम शर्करा का खाना देंगे मधुमेह रोगियों को, कम सोडियम का आहार देंगे जो हार्ट पेशेंट्स होते हैं या जो हाइपरटेंसिव पेशेंट्स होते हैं, कम वसा या कम कोलेस्ट्रॉल आहार दे सकते हैं जो हार्ट पेशेंट्स होते हैं, उच्च रेशेयुक्त आहार, ये सब होते हैं। और आहार में बनावट संशोधन में यांत्रिक नरम आहार या प्यूरी आहार, जैसे हमने बताया कि दांतों के परेशानी वाले रोगियों को हम इस तरह का आहार दे सकते हैं। तो इन उद्देश्यों की पूर्ति के लिए किस किस तरह आहार में परिवर्तन किया जाता है उसके बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले खाद्य पदार्थों की सघनता में परिवर्तन कर सकते हैं। सघनता मतलब उसकी कंसिस्टेंसी को बदल देते हैं, जैसे उसको आहार को बदलकर हम उस आहार को नरम या तरल या सामान्य बना सकते हैं। जैसे विभिन्न रोग स्थितियों में जो हमारा गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट होता है, जो जठरांत्र पथ होता है, वो प्रभावित होता है और कई स्थितियों में मरीज सामान्य आहार नहीं ले पाता, जैसे डायरिया की स्थिति हो सकती है, अतिसार अगर रोगी को दस्त हो रखे हों या ज्वर हो, तेज़ ज्वर की स्थिति में व्यक्ति खाने में असमर्थ होता है, या कोई सर्जरी हो उसके पश्चात मुंह में अल्सर हो या पेप्टिक अल्सर हो, उस केस में व्यक्ति सामान्य तौर पर आहार नहीं लिया नहीं ले पाता है, तो उसके स्थिति में हम खाद्य पदार्थों की सघनता में परिवर्तन कर सकते हैं। जैसे अल्सर के रोगी को हम ठोस आहार नहीं दें तो उसको तरल आहार दे सकते हैं, या अगर उच्च रक्तचाप या मधुमेह के मामले में सामान्य आहार सहन किया जाता है तो उसके पोषक तत्वों में परिवर्तन करके हम उसको चेंज करके दे सकते हैं। और ये मधुमेह के रोगी या उच्च रक्तचाप के रोगी को सघनता में इस तरह परिवर्तन कर सकते हैं कि उसके खाने में हम रेशे की मात्रा को बढ़ा सकते हैं, क्योंकि रेशा जो होता है वह मधुमेह में शर्करा के स्तर और हृदय रोग में कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में सहायक होता है। तो इस तरह से हम उसकी सघनता में परिवर्तन कर सकते हैं। आहार के ऊर्जा मूल्य में वृद्धि या कमी, जैसे पहले भी हमने बताया कि मोटापे के रोगियों को विशेष तौर पर ऊर्जा के कम ऊर्जा वाला भोजन प्रदान करते हैं, जिससे उसको कम कैलोरी मिले शरीर को और उसके मोटापे की स्थिति में सुधार हो सके। और देखा जाता है कि सामान्यतः हृदय रोग और मधुमेह के रोगी भी उच्च वज़न वाले होते हैं, तो उस केस में भी हम उनको कम ऊर्जा वाला आहार लेने की सलाह देते हैं। और उच्च कैलोरी युक्त आहार उनको देते हैं जैसे जिनका वज़न बहुत कम होता है, या फिर जो ज्वर के रोगी होते हैं, जैसे ज्वर में आप जानते हैं कि जो मेटाबॉलिक रेट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और जो एनर्जी डिमांड होती है, जो ऊर्जा की आवश्यकता होता है शरीर की, वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो उस केस में ज्वर के रोगी को, जो दीर्घकालीन ज्वर होते हैं, स्पेशली जो तपेदिक इत्यादि के रोगी होते हैं, उनको हाई कैलोरी डाइट हम प्रदान करते हैं। और इसके अलावा जले हुए रोगियों को भी, जो जल जाते हैं जो रोगी, उनको भी हम उच्च कैलोरी युक्त आहार या ऊर्जा में सघन आहार दे सकते हैं कि खाना चाहे वो मात्रा में कम हो पर वो ऊर्जा उसमें ज़्यादा हो। विशिष्ट पोषक तत्वों या उपभोग के भोजन के प्रकार में वृद्धि या कमी। कुछ रोग स्थितियों में एक या पोषक, कुछ पोषक तत्वों के संयोजन को संशोधित किया जाता है, जैसे वनस्पति या प्राणिज प्रोटीन में उच्च आहार कुपोषण के उपचार या मांसपेशियों को बढ़ाने के लिए अनुशंसित हैं। अगर कुपोषित कोई व्यक्ति है तो उसके आहार में हम उच्च प्रोटीन युक्त आहार उसको देंगे, जिसमें हम अगर हम प्राणिज प्रोटीन जैसे अंडा या दूध वगैरह इस्तेमाल करें तो वो ज़्यादा लाभदायी होता है। इसी प्रकार ज्वर या हाइपरथायरॉयडिज्म के जो रोगी होते हैं या जले हुए व्यक्ति या सर्जरी के पश्चात, इनको भी उच्च प्रोटीन आहार निर्धारित किया जा सकता है। और दूसरी तरफ जो हेपेटिक एंसेफेलोपैथी, इन सब के बारे में आप आगे भी बात करेंगे जब हम विशिष्ट रोग स्थितियों में आहार नियोजन के बारे में बात करेंगे। इन सब रोगों में हम कम प्रोटीन आहार लेते हैं, जो बेसिकली लिवर से रिलेटेड और किडनी से रिलेटेड जो डिजीज़ेज़ होती हैं उसमें हम कम प्रोटीन आहार लेते हैं। और उच्च रक्तचाप के रोगी जो हाइपरटेंसिव पेशेंट होते हैं उसमें हम सोडियम प्रतिबंधित आहार देते हैं, जिसमें सोडियम की मात्रा बहुत कम होती है। सिर्फ नमक ही नहीं बल्कि वो सभी खाद्य पदार्थ जिनमें सोडियम की मात्रा ज़्यादा होती है उनको हम इस्तेमाल बहुत कम या नहीं करते।
आहारीय रेशे में संशोधन कर सकते हैं। विशेषकर जो जठरांत्रीय विकार हैं, उसमें हम रेशे में संशोधन करते हैं। जैसे अगर बहुत ज़्यादा सीवियर डायरिया है और सर्जरी हो हो, हुई है अगर किसी रोगी को तो उसको कम रेशे युक्त आहार देते हैं, क्योंकि उससे क्या होता है, अगर रेशा कम होगा तो जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल पूरा ट्रैक्ट है उस पर कम दबाव पड़ेगा, उस पर कम लोड पड़ेगा और पेशेंट को जो रोगी है उसको शरीर से अपशिष्टों के उत्सर्जन में आसानी होगी। और उसी प्रकार अगर हम दूसरी स्थितियों की बात करें, जैसे मान लो रोगी को कब्ज़ है, तो उस केस में हम आहार में रेशे की मात्रा बढ़ा देते हैं। इसमें उसको मल विसर्जन में आसानी होती है। और दूसरा, हार्ट पेशेंट्स और मधुमेह के रोगी को भी हम उच्च रेशे युक्त आहार देते हैं, जो उनके कोलेस्ट्रॉल के स्तर को और शर्करा के स्तर को कम करता है। जैसे जई, बीन्स, मटर, फल और सब्जियाँ, ये सब रेशे से समृद्ध स्रोत हैं। इनके बारे में आप पहले भी पढ़ चुके हैं। मसालों का उन्मूलन। कुछ खाद्य पदार्थ ऐसे ऐसे होते हैं जो फीके बनाए जाते हैं, जिनमें मसालों का बहुत कम उपयोग किया जाता है, ताकि जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट है उसमें जलन ना हो। मूलतः जो अल्सर के रोगी होते हैं या फिर जो बाउल इन्फ्लेमेटरी बाउल सिंड्रोम इसके रोगी होते हैं, उसमें हम बहुत कम मसालों या बहुत कम खुशबू वाले फल सब्जियों का समावेश करते हैं, क्योंकि इससे रोगी को दिक्कत हो सकती है। किसी विशिष्ट खाद्य पदार्थ को शामिल ना करना, इसको हम उन्मूलन आहार भी कहते हैं। ये विशेषकर उन स्थितियों में दिया जाता है जहाँ पर किसी विशिष्ट खाद्य पदार्थ के प्रति रोगी को एलर्जी होती है या खाद्य असहिष्णुता का पता लगाने के लिए ये आहार इस्तेमाल किया जाता है। आमतौर पर प्रोटीन युक्त खाद्य पदार्थ जैसे दूध, अंडे, मूंगफली या समुद्री खाद्य पदार्थ, इसका आदि का परीक्षण रोगी की एलर्जी की स्थिति में किया जाता है। और दूसरा एक सीलिएक स्प्रू डिजीज़ होती है, या इसको हम सीलिएक रोग कहते हैं। इसमें जो जठरांत्री म्यूकोसा होता है वो गेहूं के प्रोटीन ग्लूटेन के लिए बहुत संवेदनशील होता है। तो ऐसे रोगी के लिए हम आहार में गेहूं का पूरा उन्मूलन कर देते हैं। गेहूं के कोई भी पदार्थ या गेहूं से बने हुए कोई भी रोटी या ब्रेड या किसी भी तरह की चीज़ इस्तेमाल नहीं करते, क्योंकि उसमें जो मौजूद प्रोटीन ग्लूटेन होता है वह रोगी को दिक्कत दे सकता है। तो इस तरह के उत्पादों को पूरी तरह हटा दिया जाता है। तो इनको उन्मूलन आहार कहते हैं। कुछ स्थिति में प्रोटीन, वसा और कार्बोहाइड्रेट के अनुपात और संतुलन में समायोजन किया जाता है। जैसे मधुमेह के रोगियों में मैंने आपको बताया कि कार्बोहाइड्रेट और बेसिकली कार्बोहाइड्रेट और दूसरे पोषक तत्वों की मात्रा में अनुपात में उनमें संशोधन किया जाता है। पूरे दिन के आहारों में उसमें अनु, अनुपात में अलग-अलग बांट दिया जाता है।
तो इस तरह भी आहार नियोजन किया जा सकता है। भोजन की संख्या और आवृत्ति की पुनर्व्यवस्था। कुछ रोगों में जैसे गंभीर ज्वर की स्थिति में पेप्टिक अल्सर या डायरिया या मधुमेह के रोगी में एक समय में बड़ी मात्रा में खाद्य पदार्थ का उपयोग नहीं कर पाते रोगी, या फिर एक समय में बड़ी मात्रा में जैसे मधुमेह के रोगी के लिए आहार लेना अच्छा नहीं है। तो उस स्थिति में रोगी के जो रोग है उसके संकेतों और लक्षणों को दूर करने के लिए हम उसी खाने को छोटे छोटे अंतरालों में बांट देते हैं। आ, कम मात्रा में और कम कम अंतरालों में उस भोजन को दें तो वह रोगी के लिए लाभदायी होता है। और परीक्षण आहार परीक्षण आहार एकल भोजन या आहार होते हैं जो कुछ दिनों के लिए रोगी को दिए जाते हैं, कुछ परीक्षणों के लिए रोगी को दिए जाते हैं। उदाहरण के लिए जैसे अगर वसा अवशोषण का परीक्षण करना है तो उस स्थिति में हम यह परीक्षण कर सकते हैं कि इस स्थिति को देखने के लिए कि क्या स्टीटोरिया जो मल में अतिरिक्त वसा की उपस्थिति मौजूद है या नहीं। अगर मल में अतिरिक्त वसा मौजूद होगी तो इसका मतलब यह है कि वसा अवशोषित नहीं हो पा रही है शरीर से। तो ये कुछ स्थितियों में हम परीक्षण आहार कर सकते हैं। खिलाने के तरीकों में बदलाव कर सकते हैं। कभी कभी आहार को मौखिक रूप से नहीं दिया जाता, जैसे सर्जरी की स्थिति में या अगर ग्रासन नली में दिक्कत है या कैंसर के रोगी जो होते हैं जिनको थ्रोट कैंसर या आहारी नली का कैंसर होता है, उनको मुँह के मार्ग से खाना देने में वह खाना लेने में वह सक्षम नहीं होते हैं। तो उस स्थिति में हम विशेष तरह के खिलाने के तरीकों का प्रयोग करते हैं, जैसे नली द्वारा आहार दे सकते हैं जिसको एंटीरियल फीडिंग कहते हैं, और नसों द्वारा पोषण देते हैं। आपने देखा होगा कई रोगियों को जिनमें नसों द्वारा उनको दिया जाता है पोषण, इसको हम पैरेंटरल फीडिंग कहते हैं। इसके बारे में अभी आने वाले व्याख्यान में हम चर्चा करेंगे। तो इस तरह के खिलाने के तरीकों में भी बदलाव हम कर सकते हैं। <clears throat> देखा जाए तो सामान्य आहार के रूपांतरण का जो भी तरीका हो, यह सुनिश्चित किया जाना आवश्यक है कि रोग की स्थिति में सुधार के लिए रोगी को सामान्य अनुशंसित आहार उपलब्ध किया गया हो और उपचारात्मक आहार किसी विशेष रूप से रोग की विशिष्ट स्थितियों के लिए प्रत्येक व्यक्ति के लिए अलग अलग तैयार किया जाता है और यह संशोधन में आहार के शारीरिक, यांत्रिक, मात्रात्मक या गुणात्मक पहलू भी हो सकते हैं। किस तरह आहार के गुणात्मक और मात्रात्मक संशोधन किया जाता है? उपचारात्मक आहार की योजना बनाते समय आहार में गुणात्मक संशोधनों का अर्थ यह है कि आहार को व्यक्तिगत पसंद के आधार पर संशोधित करना, स्पष्ट दिशा निर्देश, भोजन सूची, मार्गदर्शन और उपयुक्त निर्मित उत्पादों पर सलाह जैसी सहायक जानकारी उपलब्ध कराना। रोगी को प्रोत्साहित किया जाता है कि उसे भोजन और आहार के बीच में संबंध क्या है, भोजन का पोषणीय मूल्य क्या है और भोजन की आवृत्ति से भी उसको अवगत कराया जाता है। और विभिन्न गुणात्मक विधियों में शामिल है जैसे भारतीयों के लिए स्वस्थ भोजन के लिए भोजन आधारित दिशा दिशा निर्देशों का पालन करना, खाद्य गाइड गाइड पिरामिड का यूज़ करना और वांछनीय खाद्य विकल्पों की सूची का यूज़ करना या उन्मूलन आहार का प्रयोग करना।
मात्रात्मक तरीके से मूल रूप से उपचारात्मक आहार के निर्माण के दो तरीके हैं। पहला है खाद्य विनिमय प्रणाली। खाद्य विनिमय प्रणाली के बारे में आप पहले पढ़ चुके हैं कि इस पद्धति में आहार का निर्माण एक विनिमय सूची से किया जाता है। विनिमय सूची होती है जिसमें समा पोषक तत्व तत्वों के लिए समान खाद्य पदार्थों के प्रकार का आदान प्रदान करने और रोगियों द्वारा आवश्यकता अनुसार पूरे दिन का वितरित वितरित करने का लाभ होता है। यह प्रति खाद्य भाग पोषक तत्वों की एक निश्चित मात्रा वितरित करता है। अगर उदाहरण अगर हम इसका लें तो कार्बोहाइड्रेट विनिमय प्रणाली का उपयोग इंसुलिन निर्भर मधुमेह रोगियों की आहार योजना बनाने में किया जाता है और इसमें सेवन का वांछित स्तर जो होता है वो प्रत्येक भोजन के लिए निर्दिष्ट किया जाता है और तदनुसार उसकी आहार में विविधता देने के लिए विभिन्न खाद्य पदार्थों को चुना जाता है। और दूसरा तरीका है खाद्य पदार्थों के भाग के आकार और आवृत्ति को निर्धारित करना। जैसे इस प्रकार के आहार का निर्माण खाद्य पदार्थों के सामान्य आहार के आकार के भागों से किया जाता है, लेकिन उन खाद्य पदार्थों जिनमें प्रति भाग में एक विशेष पोषक तत्वों की उच्चतम मात्रा होती है उसको बाहर रखा जाता है। जैसे सोडियम से समृद्ध खाद्य पदार्थ उच्च रक्तचाप के रोगियों के आहार में शामिल नहीं किए जाते, जैसे इसके बारे में मैंने पहले ही बताया आपको। जब एक आहार रोग की स्थिति के लिए योजना बनाई जाती है तो मूल रूप से बहुक्रियाशील होती है, तो इस प्रकार विभिन्न खाद्य पदार्थों के सेवन की आवश्यकता पर विचार किया जा सकता है, जैसे हृदय धमनी रोग। और भोजन की पर्याप्तता रोगी के भोजन के चयन तथा सेवन पर भी निर्भर करती है। तो पर्याप्त पोषण का सेवन सुनिश्चित करने के लिए यह आहार विशेषज्ञ की ज़िम्मेदारी है कि वह भोजन के चयन और भोजन के सेवन की भी निगरानी करे।